खरगोन जिले के चीरिया वन रेंच के ना öğण कोडी और चेंद्वे को पीट कर मार डाला दरवाशल एक डामेड पर तेंद्वे के हमला करने के बाद आखरशित करामेड़ों नी तेंद्वे पे पत्थर लाठी और डंडो से हमला कर मार डाला है बन विभाग की डी एफो प्रशानत कुमार सिंग ने भी तेंद्वे को मालने की पुस्टे की है करीबन तीन से चाल साल की तेंद्वे ने अचानक जंगल में ग्रामेड उमेश डावर पर हमला कर दिया गुसाय और आक्रोशित ग्रामेडों ने पत्थल लाटी डंडो से तेंद्वे पे हमला कर हत्या की जीरनिया तानच हिदर के नान के गोड़ी और चीनपुर के बीच जंगल की घटना बताई जा रही है मौके पे बन विभाग की टीम पहुची है ग्रामेडों के भारी, भीड के जमाँ और बन विभाग के डी एफो अउपर शान्त कुमार सिंग ने मीडिया से तेंद्वे की हत्या की पुस्ठी की है डी एफो का कहना है कि प्रारंबिक जाच में ग्रामेडों के हमले की पुस्टी हो रही है सुचना मिली है कि ग्रामेडों पर तेंद्वे ने हमला किया था इसके बाद अक्रोशित ग्रामेडों तेंद्वे को मार डाला जाज की जा रही है मौके पर डॉक स्वार्ट की टीम रवाना कर दी गई तेंदुए का पोस्ट मार्टम कराया जाएगा फिर मात का कारण इस पस्ट होगा हाला की तेंदुए के मुँ और अन्य जगा खून मिला है उसे लग रहा है कि तेंदुए पर हमला किया गया है जाज के बाद पूरा कुलासा होगा जाज के बाद कारवाही की जाएगी जो भी दोशी होगा उसके खिलाब मुग्दमा दर्श कराएगी इदा ग्रामिड घायल नहीं भी तेंदुए के हमले है सर खबर आ रही कि तेंदु को मारा रहा है यह सुबही खबर आई थी वहां तेंदु का पड़ा मिला है चैनपूर के पास है तो उसके मुह पे भी चोट के निशान है एक ग्रामीड की भी सूचना है और घायल हुए है उससे तो संबह उता है ग्रामीडों नहीं उसको मारा है है ऐसा लग रहा है देखिए किस पकाते लटना सब्सक्राइब को मतलब ग्रामीड पर हमला किया होगा फिर आक रोश में ग्रामीडों ने मारा होगा उसको अभी तो करी रहे हम लोग जाच पर ऐसा देख के भी लग रहा है कि मारा है तेंदु को मुह पे निशान है किसे हैं अब क्या करवाई कि जाएगी अब जैसे ही पता चल जाता है जाच में हमारे किसने मारा कैसा है तो उस पर केस दर्च करके करवाई करेंगे हम लोग उम्र तीन-चार साल है अभी क्या करवाई चल रहे हैं अभी तो हम लोगों ने डॉग स्कृड को बुलाया है पी-एम यो उसके बाद पी-एम होगा डॉग स्कृड के बाद